आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं के गुणन से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, किसी आयताकार यानी रेक्टेंगुलर मैदान की लंबाई साढ़े पचास मीटर और चौड़ाई सवा उन्नीस मीटर है। ज्ञात कीजिए मैदान का कुल क्षेत्रफल क्या होगा। यहाँ हमें आयताकार मैदान का कुल क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर साढ़े पचास गुणा सवा उन्नीस वर्ग मीटर। साढ़े पचास और सवा उन्नीस का गुणन करते वक्त कई बार बच्चे पूर्ण भागों का और अपूर्ण भागों का गुणन अलग-अलग करते हैं। जैसे यहाँ वे पचास और उन्नीस का गुणन करते हैं और एक बटे दो और एक बटे चार का गुणन करते हैं और इनके परिणाम साथ में रखकर आयत का क्षेत्रफल 950 और एक बटे आठ वर्ग मीटर प्राप्त करते हैं। इस मिथ्या धारणा के कारण ऑप्शन एक यह गलत जवाब दिया जाता है। ध्यान रहे, ऐसी संख्याओं का गुणन करते समय हमें इन्हें p बटे q के रूप में व्यक्त करना जरूरी होता है। जैसे यहाँ हम 50 और एक बटे दो को एक सौ एक बटे दो के रूप में और 19 और एक बटे चार को सतहत्तर बटे चार के रूप में व्यक्त करते हैं और फिर हम इन संख्याओं का गुणन करते हैं। अगर हम एक सौ एक बटे दो का गुणन सतहत्तर बटे चार से करेंगे तो हमें जवाब प्राप्त होता है सात हजार सात सौ सतहत्तर बटे आठ। इसे ही हम नौ सौ बहत्तर और एक बटे आठ के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। इस तरह से आयत का क्षेत्रफल है नौ सौ बहत्तर और एक बटे आठ वर्ग मीटर। इसलिए ऑप्शन दो यह सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, निम्नलिखित संक्रियाओं में कौन सी संक्रिया का परिणाम धनात्मक परिमेय संख्या आएगी? दो परिमेय संख्याओं का गुणन करते समय चिन्ह पर ध्यान न देने से कुछ साधारण गलतियां होती है। जैसे कुछ बच्चे यह समझते हैं कि परिणाम को पहली संख्या का चिन्ह दिया जाता है। वे देखते हैं कि ऑप्शन एक में पहली संख्या धनात्मक है, इसलिए ऑप्शन एक में दी संक्रिया का परिणाम भी धनात्मक आएगा। इस कारण वे ऑप्शन एक यह जवाब देते हैं। दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का योग ऋणात्मक ही होता है। कुछ बच्चे इसी समझ को गुणन के लिए भी सत्य मानते हैं और यह सोचते हैं कि दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का गुणनफल भी ऋणात्मक ही होता है, इसलिए वे दिए सवाल का ऑप्शन दो यह गलत जवाब मानने लगते हैं। लेकिन सही समझ यह है कि दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा एक धनात्मक परिमेय संख्या होती है, इसलिए सही जवाब है ऑप्शन दूसरा। तो आज हमने देखी परिमेय संख्याओं की गुणन से संबंधित मिथ्या धारणाएं।